हाई प्रेंज, लर्न विद फन चैनल में आपका हलतिक स्वागत पहली एकाई, छटी कक्षा, हिंदी सुला भार्थी, पाठ करमांका आठवा, पाठ का नाम है जन्मदिन जन्मदिन इस पाठ में प्रुष्टक रमांका 19 से लेकर 22 तक जो भी सवाल आए, उन सभी सवालों के जवाब हम आज के वीडियो में लेने वाड़े चलो तो शुरू करते हैं, इस पाठ में आए सभी सवालों के जवाब पाठ के शुरू में हमें दिया है, मैं कौन हूँ, सुचना, निर्देश, आदेश, आनुरोद, विन्ती के वाक्य विराम चिन्न सहीत पढ़ो आपको वाक्य पढ़ने और समझने, आपको कौनसा वाक्य सुचना का है, कौनसा वाक्य निर्देश का है, कौनसा वाक्य आदेश का है, यह आपको समझना भी यहाँ पर एक नंबर देया है, बगीचे के फल फूल तोड़ना मना है, यह वाक्य सुचना है जैसे फल सबजी लेकर घर आओ ये वाक्य निर्देश है चंदा मामा बाल पत्रिका पड़ो ये वाक्य अदेश है अपनी कुरूपा दुरुष्टी बनाए रखे ये अनुरोध है और पाच नंबर देया है बच्चों ने कहा गुरुपाया हमें अंतरिक्ष के बारे में बताए तो ये वाक्य विनती है पाट में आगे हमें जरा सोचो कार्टून बनाओ ये दि पानी की तूटी बोलने लगी अगर पानी की तूटी बोलने लगी तो आपको ये सोचना है इसका कार्टूम बनाना है और आपको ये लिखना है की तूटी बोलने लगी तो क्या होगा यहाँ पर मैंने नमुना दे आए येदी पानी की टूटी बोलने लगी तो बहुत हद तक पानी की बचत होने लगेगी अकसर लोग पानी की टूटी खुली छोड़ देते यही नही मूँ धोते समय भी टूटी खुली ऊतिये और ब्रश करते रहते नल यही कहेगा कि पानी खत्म होने के बाद तूटी को बंद कर दे, पानी बरबाद न करे पाट में हमें विचार मंथन दिया है सवर उर्जा, अक्षे उर्जा सवर यानि कि सूरे से मिलने वाली उर्जा सूरे से मिलने वाली उर्जा ये अक्षे न समाप्त होने वाली उर्जा है ये आपको यहाँ पर विचार लिखने है तो इस सवाल का जावब है सवर उर्जा अर्तात सूरे से निकलने वाली उर्जा अक्षे है सूरे में अनन्त उर्जा है और वह समाप्तों होने वाली नहीं है अन्य उर्जा का भांडार सिमी थे परंतु सरूर्जा असिमी थे अन्ता आज आवशकता इस बात की है कि हम अधिक से अधिक सरूर्जा का उपयोग करे मैंने समझा इस पार्टने से मैंने समझा हमें पानी को बेवज़ा बरबाद नहीं करना चाहिए पानी का प्रयोक सोच समझ कर करना चाहिए जब आउशक्ता ना हो तो बिजली के उपकरन जैसे कुल एसी, बल, आदी को बंद कर देना चाहिए पानी और बिजली दोनों के बंदार सीमी थे इसे के आगया हमें भाषा की ओर शब्द युग्मों की जोडिया मिलाओ शब्द युग्मों यानि की जैसे की राद दी, नाकाश, पातल, जै, परा, जै, लाभानी आदी जैसे इन शब्दों को शब्द युग्मों की जोडिया कहते उसी प्रकारिया पर शब्द दिया है अडोस तो उसकी सही जूड़ी है पडोस बारी बारी अच्छा बुरा नहाना वहाना हसी खुशी इसी के आगे हमें स्वय माध्यन दिया है मात्रो भाषा के दस शब्द एवं दो वाक्यों का हिंदी में अनुवाद करो आपकी जो भी मातरु भाशा है आपको उस मातरु भाशा के दस शब्द यम दो वाक्य उनका हिंदे में अनुवाद करना है ट्रांसलेशन करना है या पर मातरु भाशा यानि के महराटी के दस शब्द दिये हैं मुल्गी हिंदे में उसको केते है लड़की मुल्गा लड़का गड़ी, जार, पेड, अमबा, आम, पनस, कटल, ससा, खरगोश, डग, बादल, खटारा, बैलगाडी, गवत, घस सुनो तो जरा द्वनी पिती, सीडी पर कोई लोगईत सुनो आपको द्वनी पिती, सीडी पर कोई लोगईत सुनना है यहापर मैंने एक लोगईत दिया है, आप यह लोगईत यूटूब पर भी सुन सकते हो और यह नहीं, कौनसा भी लोगईत आप यूटूब पर सुन सकते हो बता तो सही तुम आपनी चोटी बहन, चोटे भाई के लिए क्या करते हो आपको बताना है कि आप आपने छोटे भाई या छोटे बढ़न के लिए क्या करते हूँ या पर मैं नमुना उतर देता हूँ मैं आपने छोटे भाई की पड़ाई में मदद करता हूँ विद्यालाई से मिले ग्रोह कारे करवाता हूँ उसके साथ खेलता हूँ चित्रकला येवम कारेव में उसकी मदद करताओ इसी के आगे वाचेन जगस से यापर उनकी आत्मकता का अउंश दिया है आपको ये कता पढ़ने है और इसके उपर आपकी सहपाटियों के साथ आपको चर्चा भी करने है अपने नाना जी दादा जी को अपने मन की बात लिख कर वेजो यानि कि आपको यहाँ पर पत्र लिखना है दादा जी या नाना जी को और आपकी मन की बात उनको आपको बतानी यहाँ पर मैंने एक नमुना पत्र दिया है आप इसी तरह का पत्र दूसरा भी आपके शब्दों में आप लिख सकते हो इसी के आगे हमें दो तीन वाक्य में उत्तर लिखने के लिए एक आगाया है इसमें हमें चार सवाल दिये उसमें से एक नमबर का सवाल है बबलू की आदत से कोन परेशन थे? तो इस सवाल का जवाब है बबलू जिस तरह पानी की बरबादी कर रहा था उसकी आदत से उसके माता-पिता दोनों परेशन थे? इसी की आगे में दो नमबर का सवाल दिया है स्थीला माउसी ने बिचली की कटोती का क्या कारण बताया? तो इस सवाल का जवाब है घर में बढ़ जाने से बाहर तमाम जगों पर बिचली का बढ़ गया है इसलिए अब बिचली की कटोती होना शुरू हो गया है ऐसा शिला माउसी ने बिचली की कटोती का कारण बताया तिन नमबर है प्यास के कारण बबलू की स्थिति कैसी वनी थी? तो इस सवाल का जवाब है प्यास के कारण बबलू बेचन हो उटा वह पानी पानी चिलाने लगा प्यास से उसका गला सुक जा रहा था खाने का एक और भी गले से नीचे नहीं उतर रहा था इसी के एगया में चार नमबर का सवाल दिया है बबलू ने किस बात को कभी नहीं जाना? तो इस सवाल का जवाब है बबलू ने इस बात को कभी ने जाना की सिला मोसी के यहाँ जर्मदीन की पार्टी में जो कुछ हुआ वह एक नाटक था सिला मोसी ने उसे एक ज्यान दिया है पानी की महत्ता के बारे में अध्येन का उशल्लियो आपको निमनली की चितरो के नाम बताओ और जानकरी लिखो तो इस सवाल का जवाब है निमल की चित्र यहाँ पर जो पहला चित्र है वो है पेड का पेड हमारे सच्चे मित्र है पेडों से हमें फॉल फॉल लकड़ी दवाई आधी मिलती है पेड से हमें ऑक्सिजन भी प्राप्थ होता है जो आगे वाला दूसरा चित्र है वो है कुवे का तो कुवे से हमें जमीन के अंदर से गहराई से पानी निकालते हैं गर्मी के समय ये हमें मीठा और थंडा पानी उपलब्द कराता है इसी के आगे चित्र है जर्ना प्राया नदियों के रास्ते में आचानक से कोई नीचे का रास्ता आ जाता है तो वो जर्ना बन जाता है इसी के आगे चित्र है बादल बादल हमें वर्षा के लिए पानी देते हैं बादल न हो तो वर्षा भी न होगी और लाश्ट में जो चित्र है हो है नदी पाडों से पानी लेकर नदी मैदानों में आती है चलो तो दोस्तों मिलते हैं आगले सोद्धय में तब तक बाई टेक केर चैनल ना सब्सक्राइब केलना सेल तर सब्सक्राइब या बटना आवर क्लिक करा विडियो आवड आसे तर लाइक या बटना और क्लिक करा आनि तुम्छा मित्रान शेर करा चला तर विद्यारती मित्रानों बेटु या पूर्चा स्वाध्या मदे तो परेंत बाई टेक के